प्रिय मित्रों, आज हम गणेश चतुर्थी व्रत की कथा आपको सुनाएंगे। पहले गणेश स्तुति सुना देते हैं, उसके बाद कथा कहेंगे। गाइए गणपति जगबंदन, गाइए गणपति जगबंदन, शंकर सुवन भवानी जी के नंदन, शंकर सुवन भवानी जी के नंदन, गाइए गणपति जगबंदन, सिद्धि सदन गज बदन विनायक, सिद्धि सदन गज बदन विनायक, कृपा सिंधु सुंदर सबलायक, गाइए गणपति जगबंदन। मोदक प्रिय मुद मंगल दाता, मोदक प्रिय मुद मंगल दाता, विद्या बारिधि बुद्धि विधाता, मांगत तुलसी दास कर जोरे, मांगत तुलसी दास कर जोरे, बसहि राम सिए मानस मोरे, गाइए गणपति जगबंदन, शंकर सुवन भवानी जी के नंदन, गाइए। एक बार महादेव जी पार्वती सहित नर्मदा के तट पर गए और वहाँ एक सुंदर स्थान देखकर पार्वती जी ने महादेव जी के साथ चौपर खेलने की इच्छा व्यक्त की। तब शिव जी ने कहा कि हमारी हार जीत का साक्षी कौन होगा? पार्वती ने तत्काल वहाँ घास के तिनके बटोर कर और एक पुतला बनाया और उसमें प्राण प्रतिष्ठा करके उसे कहा, बेटा हम चौपर खेलना चाहते हैं, किंतु यहाँ हार जीत का साक्षी कोई नहीं है, अतः खेल के अंत में तुम हमारी हार जीत के साक्षी होकर बताना कि हम में से कौन जीता और कौन हारा। खेल आरंभ हुआ। दैव जोग से तीनों बार पार्वती जी ही जीत गई। जब अंत में बालक से हार जीत का निर्णय कराया गया तो उसने महादेव जी को विजयी बताया। परिणामतः महादेव जी ने पार्वती जी ने क्रुद्ध होकर उसे एक पांव से लंगड़ा होने और वहां के कीचड़ में पड़ा रहकर दुख भोगने का शाप दे दिया। बालक ने नम्रतापूर्वक कहा, माँ, मुझसे ऐसा अज्ञान बस हो गया, ऐसा हो गया है। मैंने किसी कुटिलता या द्वेष के कारण ऐसा नहीं किया। मुझे क्षमा करें तथा शाप से मुक्ति का उपाय बताएं। तब ममता रूपी माँ को उस पर दया आ गई और बोली कि यहाँ नाग कन्याएं गणेश पूजन करने आएगी, उनके उपदेश से तुम गणेश व्रत करके और मुझे प्राप्त करोगे। इतना कहकर वे कैलाश पर्वत पर चली गई। जब एक साल बीता तो वहां श्रावण में नाग कन्याएं गणेश पूजन के लिए आई। नाग कन्याओं ने गणेश व्रत करके उस बालक को भी व्रत की विधि बताई। उसके पश्चात बालक ने बारह दिन तक श्री गणेश जी का व्रत किया। तब गणेश जी ने उसे दर्शन देकर कहा कि मैं तुम्हारे व्रत से प्रसन्न हूँ, तुम वर मांगो। बालक बोला, भगवान, मेरे पाँव में इतनी शक्ति दे दो कि मैं कैलाश पर्वत पर अपने माता पिता के पास पहुंच सकूं और वे मुझ पर प्रसन्न हो जाए। गणेश जी तथास्तु कहकर अंतर्ध्यान हो गए। बालक भगवान शिव के चरणों में पहुंच गया। शिव जी ने उससे वहां तक पहुंचने के साधन के बारे में पूछा। तब बालक ने सारी कथा शिव जी को सुना दी। उधर उसी दिन से अप्रसन्न होकर पार्वती शिव जी से भी विमुख हो गई थी। तदुपरांत भगवान शंकर ने भी बालक की तरह 21 दिन श्री गणेश का व्रत किया, जिसके प्रभाव से पार्वती के मन में स्वयं महादेव जी से मिलने की इच्छा जागृत हुई। वे शीघ्र ही कैलाश पर्वत पर आ पहुंची। वहां पहुंचकर पार्वती जी ने शिव जी से पूछा, भगवान, आपने कौन सा ऐसा उपाय किया है जिसके फलस्वरूप मैं आपके पास भागी भागी आ गई हूँ? तो भगवान भोलेनाथ ने उन्हें गणेश व्रत का इतिहास सुनाया। तब पार्वती जी ने अपने पुत्र कार्तिकेय से मिलने की इच्छा से इक्कीस दिन इक्कीस इक्कीस की संख्या में दुर्वा पुष्प तथा लड्डुओं से गणेश जी का पूजन किया। इक्कीसवें दिन कार्तिकेय स्वयं ही माँ पार्वती से आकर मिली। उन्होंने भी माँ के मुख से इस व्रत का महात्म सुनकर व्रत किया। कार्तिकेय ने यही व्रत विश्वामित्र जी को बताया। विश्वामित्र जी ने व्रत करके गणेश जी से जन्म से मुक्त होकर ब्रह्म ऋषि होने का वर मांगा। गणेश जी ने उनकी मनोकामना पूर्ण की। ऐसे ही अगर आप लोग व्रत कर, व्रत करेंगे तो श्री गणेश जी जो सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं, आपकी भी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। तो बोलिए जय श्री गणेश, जय श्री गणेश।